Hello guys, once again welcome back to our channel Jupiter Classes. So guys, as you all know कि कल हमने इसका मॉक टेस्ट नंबर वन किया था, तो आज हम करेंगे इसका आपके लिए jkssb supervisor के लिए मॉक टेस्ट नंबर टू, और ये भी यहाँ पर आपका फुल मॉक टेस्ट रहने वाला है। और कल की जो वीडियो थी उसमें आपने बहुत अच्छा रिस्पांस किया, तभी आपको ये दूसरी वीडियो मिली। अगर इसमें भी अच्छा रिस्पांस करोगे तो मे भी आपको तीसरी वीडियो भी मिलेगी, ठीक है। तो कट ऑफ स्कोर आज का रहेगा 83 आउट ऑफ 120, ठीक है। तो कल का मॉक थोड़ा सा इजी था, तो आज का मॉक थोड़ा सा हाई लेवल का रहेगा, इस उससे ऊपर रहेगा, ठीक है। तो गाइस बिफोर स्टार्टिंग आपको बता दूं कि आपके लिए एक कंप्लीट मॉक टेस्ट सोल्यूशन यहाँ पर लेकर आई है Jupiter Classes की टीम, ठीक है, जिसमें आपको 160 प्लस मॉक टेस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जिसमें आपके तमाम जो आपके सिलेबस है, ठीक है, उसके टॉपिक्स यहाँ पर कवर किए हुए हैं, जो कि सारे अपलोडेड हैं हमारी ऐप पे। उसके बाद फाइव फुल मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे, तीन अभी तक अपलोड हो चुके हैं और दूसरा चौथा मॉक टेस्ट जो है आज या कल की डेट में वो भी अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव सेक्शनल मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से अभी तक दो अपलोड हो चुके हैं और आने वाले दिनों में तीन अपलोड हो जाएंगे आपके एग्जाम से पहले, ठीक है। तो ये सारा सेट आपको मिल रहा है गाइज 149 में। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड किया हुआ है, वहाँ से जाकर आप इन टेस्ट को जाकर परचेज कर सकते हो। तो फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक बता दूं, अपने हाथ में एक नोटबुक रखिए, ठीक है, अपने हाथ में एक नोटबुक रखिए, ठीक है, एक अपने हाथ में पेन रखिए और एक सेक्शन बना दीजिए। वीडियो को पास करके जीके की सेक्शन बना दीजिए, कंप्यूटर की सेक्शन बना दीजिए, इंग्लिश, उसके बाद मैथ, रीजनिंग, साइंस, उसके बाद क्या बोलते हैं साइंस की, और उसके बाद स्पेशलाइजेशन की, ठीक है। और इनको क्वेश्चन की नंबरिंग लगा दीजिए, जो क्वेश्चन ठीक होगा उसको इस तरीके से टिक कर देना, जो आपका गलत होगा उसको गलत कर देना। उसके बाद गाइस जो आपने स्किप किया होगा उसको आप एस करके लिख लेना, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करना। तो एंड्रॉयड एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए Jupiter Classes की प्ले स्टोर पे जाकर, ठीक है, और बहुत सारे कोर्सेज हैं वहाँ पर, आप उनको अवेल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन आज के वीडियो का। तो which of the following was not a provision of the Indian Independence Act 1947। जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था 1947 का, उसका इसमें से कौन सा प्रोविजन नहीं था, उसमें क्या बताया गया था, क्या नहीं बताया गया था, क्या नहीं बताया गया था वो आपको बताना है, ठीक है। अगर आपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1947 अच्छे से पढ़ा होगा तब जाकर आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर पाओगे, ठीक है। करना क्या है, देखो आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले, जैसे आप अपने अभी एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, वीडियो को पॉज कर देना है, ठीक है, वीडियो को पॉज कर देना है और आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। सो गाइज I hope कि आपने वीडियो को पॉज करा होगा और क्वेश्चन को अभी तक अटेम्प्ट भी करा होगा, ठीक है। तो जिसने अटेम्प्ट करा है वेल एंड गुड, जिसने नहीं किया है उसको बता दूं इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, establishment of a federal court to adjudicate inter dominion dispute, ठीक है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में नहीं था, बल्कि ये सारी चीज़ें थी कि ब्रिटिश एम्पायर को दो इंडिपेंडेंट डोमिनियन में यहाँ पर क्या करेंगे, पार्टीशन करेंगे, एक होगा आपका पाकिस्तान, एक होगा आपका इंडिया, ठीक है। उसके बाद था question number two, Dandidhar fort. Dandidhar fort एक हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट देखने को मिलता है जम्मू एंड कश्मीर में। तो जम्मू एंड कश्मीर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको ये देखने को मिल, मिलता है, ये आपने बताना है, ठीक है। ऑप्शन है आपके सामने अनंतनाग, भदरवा, रजौरी या पुंछ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो यहाँ पर आप करेंगे, ठीक है, वीडियो को पॉज करेंगे, सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस हमारे पास option number C, that is Rajouri, ठीक है। Question number three, which one of the following principle of the Indian constitution borrow from the Irish constitution? Irish constitution means Ireland का कॉन्स्टिट्यूशन। आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से कौन सी चीज़ यहाँ पर हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बोरो की है? एज you all know कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है is a bag of borrowing, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन से बारो करके लाई गई हैं। तो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लाया गया है? This is very easy question अगर मैं कहूँ, this is your directive principles of state policy, जो कि आपके किस में आती है, जो कि आपके पार्ट फोर में आती है, ठीक है। अब part four and article thirty six to article fifty one, okay. तो ये सारा किस में आता है आपका आर्टिकल, ये पार्ट नंबर फोर में आता है, और ये हमने आयरलैंड से क्या किया हुआ है, बोरो किया हुआ। अब आप, अब आपसे पूछूंगा कि पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है गवर्नमेंट का, यह हमने कहाँ से बोरो किया है, और फंडामेंटल राइट जो है ये हमने कहाँ से बोरो किया। जो क्वेश्चन पूछूंगा उस क्वेश्चन के आंसर जरूर करना, ठीक है। और ऑप्शन नंबर डी आपसे पूछूंगा कि federal structure with strong union government ये हमने कौन से कॉन्स्टिट्यूशन से बारो किया हुआ है। जो क्वेश्चन पूछे, पूछूंगा वो सारे के सारे आंसर करना, क्योंकि जैसे कल आंसर किए थे वैसे आपको आज भी आंसर करने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि जो लार्जेस्ट रिवर है वेस्ट फ्लोइंग रिवर, यानी कि जो वेस्ट की तरफ यहाँ पर रिवर फ्लो करती है पेनिनसुलर इंडिया की, वो कौन सी है? लार्जेस्ट रिवर के बारे में गाइज आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। Tapti, Kaveri, Krishna, Narmada, west flowing river सबको पता है कि ये नर्मदा है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है या क्वेश्चन का आंसर मैं ही बता देता हूँ। तो गाइज ये निकलती कहाँ से है? ये राइज होती है, याद रखना है आपने, अमरकंटक, ठीक है। अमरकंटक रेंज है, कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में एक अमरकंटक प्लेट्यू है जहाँ से ये निकलती है, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, तो ये पाँच में फिफ्थ लार्जेस्ट रिवर आती है अगर मैं पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करूँ, ठीक है। तो चलिए एक और क्वेश्चन बता दीजिए, लार्जेस्ट रिवर कौन सी है? ठीक है, सबसे लार्जेस्ट रिवर कौन सी है हमारे इंडिया की, उसका नाम आपको कमेंट बॉक्स करके बताना है। जो क्वेश्चंस पूछूंगा उनके आंसर अभी बताना है और बाद में आपने टोटल बोलना है कि आपको टोटल कितने मार्क्स आए, ठीक है।
Question number five, Pampore uplands, जिनको लोकली बोला जाता है वुदार, श्रीनगर में, Jammu and Kashmir, are a great source of revenue from which among the following. तो पाम्पोर अपलैंड जो है यहाँ पे रेवेन्यू का बहुत बड़ा सोर्स है, तो किस किस चीज़ से यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट होता है? एप्पल, सैफरॉन, टूरिज्म या स्पोर्ट। ठीक है, तो मैं यही होप करता हूँ कि आप क्या करते हैं, वीडियो को पास करते हैं, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। ठीक है, मैं बार बार नहीं बोलूँगा, मैं सीधा दो सेकंड के अंदर यहाँ पर क्वेश्चन ऑप्शन पढ़ के आपको आंसर्स बता दूंगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी सैफरॉन। ठीक है, अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट लगता है तो आप हमें पूछ सकते हैं। हाँ, और जो कल हमने मैथ्स मैथ्स और रीजनिंग वाला पोर्शन पढ़ा था उसकी वीडियो आज आपको निखिल सर यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, और आज का जो मैथ का सेक्शन होगा उसकी वीडियो भी आपको कल मिल जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सी नेशनल पार्क जो है जम्मू एंड कश्मीर में सिचुएटेड है? कौन सी national park? Dachigam national park, Sundarban national park, Kanha national park या रणथंभौर नेशनल पार्क। ठीक है, तो गाइस सबको पता है इसका आंसर कि यहाँ पर दच्छीगाम नेशनल पार्क जो है वो सिचुएटेड है। ठीक है, तो और आपको और क्या चीज़ पता होनी चाहिए कि टोटल कितनी नेशनल पार्क्स हैं जम्मू एंड कश्मीर में? सबको पता है कि चार नेशनल पार्क्स हैं। एक दच्छीगाम हमने यहाँ पर देख ली, ठीक है, एक है हमारे पास हेमिस नेशनल पार्क, दूसरी है गाइस हमारे पास सिटी फॉरेस्ट जिसको हम सलीम अली नेशनल पार्क के नाम से भी बोलते हैं, चौथी है गाइस हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर में किश्तवाड़ नेशनल पार्क। ठीक है, ये चार नेशनल पार्क्स हैं जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर में देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा first census, first census India में कब हुआ था? फर्स्ट सेंसस इंडिया में कब हुआ था? इस क्वेश्चन को सर्च करने जाओगे बहुत सारे आंसर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन फर्स्ट सेंसस आपको पता होना चाहिए। हाँ, अगर आपको सिंक्रोनस, ठीक है, सिंक्रोनस करके पूछा जाए, ठीक है, तब तो इस जो ये क्वेश्चन आपको पूछा गया तब ये आंसर नहीं होगा, लेकिन जब आपको सिंपली फर्स्ट सेंसस पूछा जाए तब आप इस क्वेश्चन के आंसर्स को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1872, ये हुई थी नॉन सिंक्रोनस। ठीक है, याद रखिएगा ये नॉन सिंक्रोनस हुई थी। ठीक है, तो सिंक्रो, फिर आप बोलोगे सर सिंक्रोनस कब हुई थी? तो सिंक्रोनस हुई थी गाइस हमारी 1881 में। ठीक है, 1881 में सिंक्रोनस हुई थी। उस वक्त अगर आपसे पूछा जाए, ठीक है, उस वक्त आपसे पूछा जाए कि वाइसरॉय कौन थे, आपने याद रखना है लॉर्ड रिपन। कौन थे? लॉर्ड रिपन थे। ठीक है, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 1872 में अलग-अलग जगह पे सेंसस हुई थी। ठीक है, लेकिन 1881 में सिंक्रोनस एक अच्छे तरीके से सेंसस हुआ था, लेकिन 1872 में शुरू हुआ था, ये मैं आपको बता दूं। अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया में father, father of Indian census किसे बोला जाता है, फादर ऑफ इंडियन सेंसस किसे बोला जाता है, तो आपने क्या याद रखना है, हेनरी वॉल्टर। ठीक है, हेनरी वॉल्टर को फादर ऑफ इंडियन सेंसस बोला जाता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं guys. Which one of the following is associated with the economic measure of gross domestic product, यानी कि जो आपकी जीडीपी होती है तो किस, कौन से इकोनॉमिक मेजर उसके साथ जुड़े हुए हैं जिससे हम जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं, जीडीपी को मेजर करते हैं, ठीक है। Income of the government from all sources, जल्दी से ऑप्शंस को पढ़िए वीडियो को पास करके, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो गाइस आंसर है टोटल वैल्यू ऑफ गुड्स, ठीक है, total value of goods and services produced within a country, produced within a country, आपकी कंट्री के अंदर प्रोड्यूस हो रही है किसी एक पीरियड ऑफ टाइम के अंदर, तो उससे हम हमारी जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। विद इन अ कंट्री, ये आपने हमेशा याद रखना है कि आपकी कंट्री की बाउंड्री के अंदर जो चीज़ें यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, तो उसके हम जीडीपी कैलकुलेट करने के लिए मेजर करते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who was the ruler of Jammu and Kashmir to sign the instrument of accession within India? तो आपको बताना है कि रूलर ऑफ इंडिया कौन थे जब जम्मू एंड कश्मीर ने एक्सीड किया था इंडिया के साथ। हरि सिंह, गुलाब सिंह, रंजीत सिंह या इनमें से कोई भी नहीं था, ठीक है। आप सबको पता है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन जो है, ठीक है, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। उस वक्त यहाँ पर जो रूलर थे जम्मू एंड कश्मीर के, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट्स थी, ठीक है, प्रिंसली स्टेट थी, तो पहले इसी ने, पहले जम्मू एंड कश्मीर इंडिपेंडेंट रहा था, उसने किसी के साथ भी ज्वाइन नहीं किया था, neither with India nor with Pakistan, ठीक है। लेकिन बाद में जब उसको यहाँ पर पाकिस्तानी की फोर्सेज से बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन्वेजन होने लगा, तो उसके बाद महाराजा हरि सिंह ने डिसाइड किया कि अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इंडिया के साथ ही क्या कर लूँगा, एक्सीड कर लूँगा, ठीक है। तो कब हुआ था ये एक्सेशन? 26 अक्टूबर 1947, इस डेट को आपने याद रखना है, ठीक। Question number 10, consider the following statements regarding the Rajput kingdom of India. Rajput kingdom of India के बारे में आपने स्टेटमेंट्स को यहाँ पर बताना है, ठीक है। अच्छे से ऑप्शंस को पढ़िए, ठीक है, और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। राजपूत किंगडम क्वेश्चन बोलता है कि राजपूत किंगडम जो है एमर्ज होता है सेवन सेंचुरी में, ठीक है। ये फिर बोलता है कि वो ओरिजिनली क्षत्रियाज थे, लेकिन बाद में वो क्लेम करते हैं कि जो हिंदू गॉड राम है उसके वंशज हैं, ठीक है। राजपूत किंगडम ने कभी भी मुस्लिम रूलर के अगेंस्ट फॉट नहीं किया है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है गाइस? ये देखो पहले दो ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल ठीक है, तीसरा गलत है। ये बोल रहे हैं कि never fought against Muslim ruler, कभी भी उन्होंने मुस्लिम रूलर के अगेंस्ट जंग नहीं लड़ी थी, उन्होंने लड़ी थी, ठीक है, इसलिए आपका 1 and 2 option is correct. Okay, तो question number 11, What is called the small grassland on the slopes of lesser Himalayan range in Jammu and Kashmir?
What is called the small grassland? छोटे छोटे ग्रासलैंड होते हैं, अगर हम लेसर हिमालयन रेंज की बात करें जम्मू एंड कश्मीर में, उन्हें क्या कहा जाता है? मार्ग, द्वार, पयार, बुगियाल। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर है that is मार्ग। उन्हें क्या बोला जाता है? मार्ग। जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर में आपको बहुत सारे मार्ग देखने को मिलेंगे, गुलमर्ग, सोना मर्ग। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, रोहतांग टनल जो कि मनाली को जोड़ता है लाहौल एंड स्पीति के साथ, ये इंडिया की कौन सी स्टेट में आपको पाया जाता है रोहतांग टनल? ठीक है, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या जम्मू एंड कश्मीर। इसका करेक्ट आंसर है option number B, Himachal Pradesh. ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मुझे नहीं लगता है कि आज कोई, आज कोई बच्चा बोलेगा कि sir question paper is not up to the level of JKSSB। ठीक है, तो पेपर उठा के देख लेना JKSSB के। कौन सी रिवर है जो जम्मू एंड कश्मीर में फ्लो करती है? ब्रेंगी, लीडर, मरखा, किशन गंगा। चार रिवर्स हैं, ओनली ऑप्शन फोर यानी कि किशन गंगा, टू एंड फोर यानी कि लीडर और Kishan Ganga, one two and three Brengi, Lidder and Markha, one two three and four या इनमें से चार ही रिवर्स यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में फ्लो करती हैं। सो गाइस याद रखिएगा चार के चार रिवर जो है ब्रेंगी, लीडर, मारखा और किशन गंगा, ये चार के चार ही रिवर यहाँ पर फ्लो करती हैं। So your answer is option number D. Okay, fourteen question, who is the first Indian women to win an Olympic silver medal? कौन सी इंडिया की पहली वुमेन है जिसको ओलंपिक सिल्वर मेडल मिला था? सानिया नेहवाल, पीवी सिंधु, रितु पूर्णा दास या तानवी लाद? इस क्वेश्चन का आंसर है option number B, PV Sindhu. अब आपने बोलना है कि ये कौन सी गेम से जुड़ी हुई है। PV Sindhu is associated with which game? ठीक है, सारे बच्चे कमेंट करेंगे। Question number sixteen, idea of Swaraj, self rule और independence as a national demand was first promoted by which philosopher? अब यहाँ पर आपने एक चीज ध्यान देनी है कि यहाँ पर पूछा क्या गया है, प्रमोट बोला गया है। ठीक है, फर्स्ट यूज नहीं बोला गया है बल्कि फर्स्ट प्रमोट किया गया है। देखिए दो, इसके दो तीन आंसर हो जाएंगे। अगर आपके पास यहाँ पर फर्स्ट यूज होगा तब आपका किस कुछ इसका कुछ और आंसर होगा, और यहाँ पे प्रमोट बोला गया तो इसका कुछ और आंसर होगा। ठीक है, तो प्रमोट बोला गया तो आंसर बोलो जल्दी से। ठीक है, देखिए यहाँ पर प्रमोट बोला गया है तो इसको यहाँ पर प्रमोट किया है लोकमान्य तिलक यानी कि बाल गंगाधर तिलक जी ने। ठीक है, अगर आपको ये पूछा जाए कि फर्स्ट यूज किसने किया था तो उसका आंसर भी आपको पता होना चाहिए, ये किया था दादा भाई नारोजी ने। अगर बोले, अगर आपसे पूछा जाए कि कब किया था, 1906 में किया था। 1906 में क्या हुआ था? कलकत्ता सेशन हुआ था। कलकत्ता में सेशन हुआ था कांग्रेस का। उस वक्त यहाँ पर क्या किया गया था, उन्होंने ये जो नारा है, ये जो फर्स्ट स्लोगन, ये स्लोगन जो है स्वराज का, ये आइडिया वहाँ पर दिया था। याद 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 रखना है, ठीक है, इसको आपने याद रखना है, ठीक है। अगर आपसे एक और क्वेश्चन कभी पूछा जाए, एक और क्वेश्चन कभी पूछा जाए कि जो दादा भाई नारोजी कितने सेशन में इन्होंने यहाँ पर प्रेजाइड किया था, आपने याद रखना है तीन सेशन में इन्होंने प्रेजाइड किया था, 1886 के सेशन में, 1893 के सेशन में और 1906 के सेशन में इन्होंने गाइस प्रेजाइड किया था। अगर आपसे और एक क्वेश्चन पूछा जाए कभी भी कि पूर्णा स्वराज, ठीक है, पूर्णा स्वराज का काल किसने सबसे पहले दिया था, याद रखने के टोटल इंडिपेंडेंस याद रखिएगा, इसका आंसर होगा भगत सिंह। कौन होगा? भगत सिंह। शहीद भगत सिंह ने पूर्ण स्वराज का नारा सबसे पहले यहाँ पर लगाया था, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। प्रजामंडल मूवमेंट ऑटोक्रेटिक रूल के अगेंस्ट जो महाराजा थे जम्मू एंड कश्मीर के, उन्होंने कब शुरू की थी? तो 1947, 32, 1938, 1942, चार ऑप्शन है। चार के चार ऑप्शन में से एक आंसर करेक्ट होगा, तो कौन सा आंसर है? ऑप्शन नंबर सी, 1938 में महाराजा हरि सिंह ने प्रजामंडल यहाँ पर बनाई थी। सो गाइस एक बार फिर आपको बता दूं कि आप हमारी Mock Test Series क्या बोलते हैं ज्वाइन कर सकते हैं आपके supervisor, supervisor पेपर के लिए, ठीक है, जिसमें आपको क्या मिलेंगे गाइस, 160 प्लस मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे, 5 फुल मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे, 5 सेक्शनल मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे। कुल मिलाकर गाइस आपके 160 प्लस टेस्ट हो जाते हैं, ठीक है। आप इन टेस्ट को अटेम्प्ट करने के लिए हम हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इन टेस्ट में इनरोल कर सकते हैं। लिंक आपको गाइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला रहेगा, वहां से जाकर आप इन टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। कौन सी स्टेट का सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है अगर हम 2011 के सेंसस की बात करें? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, हरियाणा या दिल्ली, ठीक है। इस क्वेश्चन का गाइस हमारे पास आंसर है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। कल भी इसकी कैपिटल पूछी थी तो आज सब बच्चों ने इसकी कैपिटल का आंसर किया था, बहुत ही खुशी मिलती है मुझे। इसकी कैपिटल है अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। तो आपको बता दूं कि अगर 2011 के सेंसस की बात करूं तो highest child sex, sex ratio हमें अगर किसी भी इंडियन स्टेट में देखने को मिलता है तो अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, ठीक है। वो कितना था? 972, ठीक है, 972 मेल्स देखने को मिले थे, ठीक है, 972 मेल्स देखने को मिले। जबकि हम हरियाणा की, इसके बाद हरियाणा आता है, हरियाणा का चाइल्ड सेक्स रेशियो गाइस हमें 834 देखने को मिलता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि टेरिटरीज में, ठीक है, सॉरी ये हरियाणा में कम देखने को मिलता है, ठीक है। लोवेस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो कहाँ पे देखने को मिलता है? हरियाणा में देखने को मिलता है। अगर यूनियन टेरिटरीज की बात की जाए, यूनियन टेरिटरी की बात की जाए तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वहाँ पर सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो देखने को मिलता है एज पर, अ, जो हमारी सेंसस हुई थी 2011 की। Question number 18, historic city of Leh in Ladakh has unique example of Buddhist architectural style represented in its. तो जो भी बुद्धिस्ट आर्किटेक्चरल स्टाइल रिप्रेजेंट किस में रिप्रेजेंट होते हैं, स्टूपाज में, मोनेस्ट्रीज में, कॉटन्स में या रॉक कट केव्स में? इजी आंसर है ऑप्शन नंबर बी आपका मोनेस्ट्रीज में। क्वेश्चन नंबर 19, जो राजस्थान कैनल जो है, ठीक है, राजस्थान कैनल जो है which originate from the confluence of river Sutlej and Beas, ठीक है, जो रिवर सतलुज और ब्यास की कॉन्फ्लुएंस से ओरिजिनेट होता है पाकिस्तान में और यमुना को मिल जाता है दिल्ली में जाकर, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम क्या बोलते हैं? Indira Gandhi canal, Shri Hind canal, Sirhind canal, western Yamuna canal या अपर गंगा कैनल? उसे हम बोलते हैं गाइस आपका option number A Indira Gandhi canal, ठीक है। Question number 20, Which one of the following currencies was linked to the Indian rupee on a temporary basis after independence, but before it was delinked in 1965? ठीक है, तो कौन सी करेंसी है जो है हमारे इंडियन रुपी के साथ जुड़ी हुई थी लेकिन 1965 में उसको डीलिंक कर दिया गया था? पाकिस्तानी रुपीज, बांग्लादेशी टका, नेपाली रुपी या श्रीलंकन रुपी। ठीक है, the right answer for this question is option number C, Nepali rupee. ठीक है, तो 20 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट सीरीज की ओर। टोटल कर दीजिए क्वेश्चन को, वीडियो को पास करके। देखिए यहाँ पर 21 से लेकर 24 तक आपको एक्टिव पैसिव वॉइस में क्वेश्चन पूछे हैं, आपने बताने हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन वीडियो को पास किसी क्वेश्चन को पढ़िए। थोड़ा सा मैं फास्ट करने वाला हूँ क्योंकि गाइस मैं सुबह के टाइम वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मुझे ऑफिस के लिए लेट हो जाता है। ठीक है, तो चलिए अब आपको तो क्वेश्चन चाहिए ना और उनके आंसर चाहिए। मैं अब यही एक्सपेक्ट करूँगा कि आपके सामने क्वेश्चन आए, आप क्वेश्चन को देखो, वीडियो को पास करो, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 क्वेश्चन सामने आ चुका है, वीडियो को पास करो, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। ठीक है, तब तक मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो अब मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप वीडियो को पास कर रहे हो और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हो।
इस क्वेश्चन का आंसर है guys option number D, option number D, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, इस क्वेश्चन का आप आंसर है option number A. Twenty fifth question, अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि चार अल्टरनेटिव आपको दिए गए हैं, तो बेस्ट एक्सप्रेसेस द मीनिंग, यानी कि जब ये वाला आपके सामने आ जाए उसका मतलब होता है सिनोनिम, ठीक है, फैलेशियस, ठीक है, फैलेशियस। देखिए अगर आपको फैलेशियस का मतलब पता हो तब जाकर आप इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढ सकते हैं, ठीक है। जब कोई आपको डिसीव करने की कोशिश करता है, जब कोई आपको मिसलीड करने की कोशिश करता है, उसे हम बोलते हैं फैलेशियस, ठीक है। तो अब यहां पर आपको डिसीव करने की बात आई है तो डिसेप्टिव, ठीक है, कोई आपको धोखा देने की बात करता है, कोई आपको मिसलीड करने की बात करता है, तो यहां पर सब्सटीट्यूट करना है आपने अंडरलाइन सेगमेंट को, ठीक है। या यहाँ पर आपने देखो यहाँ पर ये चीज़ें दी गई हैं, तो आपने बोलना है कि कौन सी किसको सब्सटीट्यूट करने की ज़रूरत है या इसको सब्सटीट्यूट नहीं करना है। पूछा गया है the fire alarm went off suddenly forcing the occupants to evacuate the building immediately, ठीक है। तो अलार्म बजा तो अचानक अलार्म बजा तो उसने ऑक्यूपेंट्स को फोर्स किया या इंसिस्ट किया या उनको ओबलाइज किया। देखिए जब भी मतलब ऐसी चीज़ें आती है ना कि अलार्म बजा अचानक से, तो उसने ऑक्यूपेंट जो वहाँ रहने वाले थे उनको फोर मतलब वो मजबूर हो गए कि इस बिल्डिंग को जल्दी से खाली कर दो, ठीक है। तो आप यहाँ पर कोई भी आपके सब्स्टिट्यूशन जो है रिक्वायर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 27, एडिफाइस का आपने अब अपोजिट बोलना है, यानी कि आपने इसका एंटोनिम बोलना है, किसका, एडिफाइस का। तो अगर एडिफाइस का अगर आपको मतलब पता है तो तब आप बोल सकते हैं। तो एडिफाइस का मतलब होता है बहुत बड़ी शानदार इमारत, बहुत बड़ी शानदार बिल्डिंग, रुइन सॉरी रीन, तबाही, फाउंडेशन, स्ट्रक्चर या बिल्डिंग। ये तो सारे इसके सिनोनिम हो गए। ये हो गया इसका एक बहुत बड़ी आलीशान इमारत, एक तबाह हुई इमारत, रुइन, ठीक है, तबाही। Option number A is your right answer. In the following question, four words are given, out of which three are alike in some way and other is different. Find the odd one. तीन सेम है, बाकी एक अलग है, तो अलग कौन सा है वो आपको गाइस यहाँ पर बताना पड़ेगा।
जूरिस्ट, एडवोकेट, अटॉर्नी या मैजिस्ट्रेट। देखिए मैजिस्ट्रेट जो है वो एक अलग होता है, बल्कि ये जो तीन हैं जूरिस्ट, एडवोकेट और अटॉर्नी, ये सारे आपको कोर्ट में मिलेंगे, ठीक है। और ये मैजिस्ट्रेट जो है आपको ये किसी आपको रेवेन्यू डिपार्टमेंट में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसलिए magistrate is different, okay, this is odd one. Killing of new born infant, छोटे जब क्या होते हैं न्यू बॉर्न, किसी की नया नया जन्म होता है, ठीक है, छोटे शिशु को अगर, छोटे बच्चे को अगर कोई मार लेता है उसे क्या बोलते हैं? पैट्रिसाइड, फैट्रिस, फ्रैट्रिसाइड, फोर्टिसाइड या इन्फेंटिसाइड। उसे हम बोलते हैं इन्फेंटिसाइड। क्या बोलते हैं? इन्फेंटिसाइड। तो फोर्टिसाइड क्या होता है? जब उसको अपने फोटस के अंदर ही मार दो उसे उसे बोला जाता है foeticide. Okay, thirtieth question, select the word जिसका यहाँ पर सेम मीनिंग आपको देखने को मिलेगा। बिलीफ इन मैजिक और सुपर नेचुरल पावर्स, जो मैजिक में और सुपर नेचुरल पावर्स में बिलीव करता है उसे क्या बोलते हैं? थीज्म, स्केप्टिकिज्म, स्केप्टिसिज्म, सुपरस्टिशन या एग्नोटिसिज्म। उसे हम बोलते हैं guys option number C, sceptics, ये सुपरस्टिशन। ओके, तो गाइस एक बार फिर से आपको मैं बता दूं कि हमारी Mock Test Series आपके लिए अवेलेबल है। जो भी बच्चा यहाँ पर ज्वाइन करना चाहता है 149 में आपको बहुत सारे एमसीक्यूज का बंडल यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। 160 प्लस मॉक टेस्ट हैं, इसमें टॉपिक वाइज हर एक टॉपिक को मैंने कवर किया हुआ है। टॉपिक वाइज टेस्ट हैं, 5 फुल मॉक टेस्ट हैं और 5 सेक्शनल टेस्ट हैं Sociology के सिर्फ, ठीक है। बाकियों के मैंने सेक्शनल नहीं बनाए हैं, खाली Sociology के सेक्शनल बनाए हैं, क्योंकि यही आपका एक ज़्यादा सा वो लेके रखता है, आपके एग्ज़ाम का आधा पोर्शन यही रखता है, इसलिए इसी के मैंने 5 सेट आपको अलग प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दो सेक्शन हमने कवर कर लिए, जब बढ़ते हैं अपनी हमारी थर्ड सेक्शन की ओर। ये रीजनिंग एंड मैथ है, तो मैं, मैं बताता चलूँ कि जो कल वाली, जो कल वाला आपका मॉक हुआ था, ठीक है, उसका जो पेपर, उसका जो पेपर था मैथ एंड रीजनिंग का, वो आपको आज उसकी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे आपके निखिल सर, ठीक है। कहीं पे भी डाउट रहेगा आप उनसे पूछ सकते हैं, ठीक। तो चलिए देखिए क्वेश्चन पढ़िए, यहाँ पर ही मैं सिंपल तरीके से आपको आंसर्स बताऊंगा, ठीक है। इसके भी आपके लिए वो लेकर आएंगे एक सीरीज। क्वेश्चन को पढ़िए, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, ठीक है। अब मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप वीडियो को पास कर रहे हैं, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी 24। वो पता है आपको कि वो कैसे आ रहा है, ठीक। Question number thirty two, 32 question है, पढ़िए इसको, डायरेक्शन का ये क्वेश्चन है, ठीक है, डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का क्वेश्चन है। तो आपने बोलना है कि जो पूछा गया है वो बोलना है। इस क्वेश्चन का आंसर है आपका अलेवन मीटर, ठीक है। इसका आप बता देना, बना देना कि आपने या आपने दिखाना है कि रमन ने किसी एक पॉइंट से नॉर्थ की ओर चलना शुरू किया, मतलब कि आठ मीटर के डिस्टेंस के बाद वो अपने, देखिए अगर वो नॉर्थ की तरफ जाता है तो उसने अपने लेफ़्ट को टर्न कर लिया और चौदह मीटर चला गया, ठीक है। उसके बाद फिर से वो अगर चल रहे तो अपने उसने लेफ़्ट की ओर टर्न किया और फिर से वो कितना मीटर चला, चौदह मीटर चला। फिर उसने डिसाइड किया कि वो सतारह मीटर और चलेगा, फिर उसने डिसाइड किया कि वो सतारह मीटर और चलेगा, कितना चलेगा, नहीं ऐसे आ रहा है, तो उसने डिसाइड किया कि वो सतारह मीटर और चलेगा। तो यहाँ पर उसका स्टार्टिंग पॉइंट था, तो यहाँ पर इसने कितना डिस्टेंस कवर किया तो वो आपको बताना है, ठीक है। तो कितना डिस्टेंस है गाइस, ग्यारह मीटर इसका आंसर है। Okay, thirty three question, if cloud is called ground, ठीक है, अगर आपने सिलॉग्स पढ़े होंगे तो ये उसका क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको बोलना है इसका आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। कहीं पे डाउट होगा कमेंट बॉक्स करके बता देना। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। बस मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन को देख रहे हैं, वीडियो को पास कर रहे हैं, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं, तभी मैं जल्दी से आपको आंसर्स बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होता है, क्राइम होता है, तीन। उसके बाद क्राइम के बाद क्या होता है, इन्वेस्टिगेशन होती है, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन के बाद उसको डर लगा रहता है बंदे को, डर लगने के बाद क्या होता है, डर लगने के बाद उसको जजमेंट होती है, जजमेंट के बाद उसको पनिशमेंट मिलती है, ठीक है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर है। Question number thirty five, option questions को पढ़िए और क्वेश्चन का आंसर कीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस आपका option number A, that is four hours. Question का आंसर कैसे है वो आपको अच्छे से प्रैक्टिस होगी। अब यहाँ पर आपको बताना है कि थर्ड टर्म जो है यहाँ पर क्या होएगी। शार्पनर से अगर आप पेंसिल का काम करते हैं तो बुक जो होगी उसको किससे रिलेटेड होगी, कंटेंट, लाइब्रेरी, रीडिंग या स्कूल। बुक से आप क्या करते हैं, रीडिंग करते हैं। Option number C is your right answer. Question number thirty seven, देखिए पेन पेपर आपके साथ में होना चाहिए। भाई आप कोई मॉक अटेम्प्ट करते हैं तो पेन पेपर आपके पास होना चाहिए, तो कि आपको क्वेश्चन क्वेश्चन भी गाइस अटेम्प्ट करने होते हैं। थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन है, if one fifty two into fourteen is equal to two one two eight then what is the value of nineteen into seventeen. बस सिंपल सा मल्टीप्लाई आपको यहाँ पर करना होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है guys three twenty three, option number B, ठीक। Find the next term in the letter series E H M T. Next letter आपको बोलना है, ठीक है। इस लेटर सीरीज का क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ पर। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी जेड। वो कैसे आता है, आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। Question number thirty nine, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। देखिए यहाँ पर बोल रहा है इफ प्लस मीन्स एक्स, जहाँ पर आपको प्लस दिखेगा उसका मतलब आपने वहाँ पर एक्स लगाना है। माइनस मीन्स जहाँ पर माइनस होगा वहाँ पर आपने क्या लगाना है, डिवाइड लगाना है। एक्स मीन्स माइनस, जहाँ पर एक्स होगा वहाँ पर आपने माइनस लगाना है, एंड जहाँ पर डिवाइड है वहाँ पर आपने प्लस लगाना है। बस फिर इस क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है। ठीक है, बॉडमास तरीका यहाँ पर यूज़ करना है। पहले ऑफ जहाँ पर है ऑफ ब्रैकेट ऑफ कुछ नहीं है, पहले डिवीजन है, जहाँ पर भी डिवीजन है पहले उस डिवीजन को करना है। देखिए यहाँ पर डिवीजन है तो यहाँ पर टू आएगा, क्योंकि फोर डिवाइडेड बाई टू कितना होगा, टू होएगा। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है। इस क्वेश्चन का आंसर है option number D thirty eight. Question number forty, ठीक है, तो यहाँ पर Anuj sixteen from the left end, left end से अनुज जो है अगर मैं बात करूँ तो वो सोलहवें नंबर पर है, and Shyam is seventeen from the right end. अगर मैं राइट एंड से बात करूँ तो श्याम सेवनटीन नंबर पर है। ठीक है, तो यहाँ पर आपने इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करना है। इस क्वेश्चन का जो आंसर है, ठीक है, बता दूँ, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी थर्टी सिक्स। ठीक है, अब चलते हैं हमारी थर्ड सेक्शन की ओर, जनरल साइंस दस नंबर की है। In nuclear reactor the function of a moderator is to. Nuclear reactor में मॉडरेटर का क्या फंक्शन होता है? Decrease the speed of neutrons, neutrons की स्पीड को डिक्रीज करता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपने ट्रॉपिकल लेवल को अगर आप रिप्रेजेंट करते हो तो उसको असेंडिंग आर्डर में बोलना है। तो क्या ट्रॉपिकल, सब, सबसे पहले क्या आएगा, उसके ऊपर कौन सा आएगा, उसके ऊपर कौन सा ट्रॉपिक लेवल आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले किसी भी ट्रॉपिक लेवल की अगर बात जब होती है ना, सबसे पहले वहां पर प्रोड्यूसर आता है। ठीक है, कोई चीज़ प्रोड्यूस होगी उसके बाद ही तो वो कंज्यूम होगी। ठीक है, सबसे पहले वह आपके पास आता है प्रोड्यूसर, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, प्रोड्यूसर, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं, उसके बाद सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं, उसके बाद डिकम्पोजर होते हैं, उनको डिकम्पोज करने वाले होते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ही पहले प्रोड्यूसर है, लेकिन पहले आपके कभी भी सेकेंडरी कंज्यूमर नहीं आते हैं, पहले आपके प्राइमरी कंज्यूमर ही यहाँ पर आते हैं। ठीक है, which part of the cell is called as a power house of cell, तो कौन से पार्ट सेल के पार्ट को power house of the cell कहा जाता है? ये भी इजी क्वेश्चन है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है option number B mitochondria, mitochondria. Which one of the following pair of disease is caused by the same organism, तो सेम ऑर्गेनिज्म से कौन सी डिजीज यहाँ पर होती है? Ringworm and athlete foot, smallpox and measles, malaria and rabies, tuberculosis and cholera. तो आपको बोलना है कि सेम, मतलब कि दोनों कोई भी ऑर्गेनिज्म हो तो इनमें से कौन सी डिजीज एक ही ऑर्गेनिज्म से होती है। तो ringworm and athlete foot ये गाइज यहाँ पर सेम ऑर्गेनिज्म से होती है। तो गाइज ये एक हमारे पास फंजाई टाइप का होता है जिससे ये डिजीज होती है, उस फंजाई का नाम है डर्मेटोफाइट। क्या है? डर्मेटोफाइट। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Romberg sign is the main clinical manifestation of what? Romberg sign जो है वो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है किस चीज़ की? किस चीज़ की? Option number B, vitamin B twelve deficiency की। Outer most layer of the earth is known as, outer most layer जो होती है अर्थ की उसे हम क्या बोलते हैं? सबको पता है, क्रस्ट, मेंटल, कोर। ठीक है, तो आउटर मोस्ट लेयर कौन सी होएगी? आउटर मोस्ट लेयर है आपकी crust. Himalayas were found by, तो हिमालयाज किस तरीके से यहाँ पर हमारे बने हैं? वॉल्केनिक इरप्शन से बने हैं, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट से बने हैं, इरोजन से बने हैं या हमारे अर्थक्वेक से बने हैं। ठीक है, तो हिमालयाज जो हमारे बने हैं ये हमारे बने हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट से। अगर आपने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ी होगी जहाँ पर क्या बोला गया है, पहले एक पूरा हमारे पास एक था, ठीक है, जिसे हम बोलते थे पेंजिया, पेंजिया। फिर बोलता था कि हमारे पास एक ही वाटर बॉडी हुआ करती थी जिसे बोलते थे पेंथालासा, जिसे बोलते थे पेंजालादा। फिर ये आहिस्ता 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 ड्रिफ्ट होने का इसने काम किया और हमारे अलग अलग जो हमारे कॉन्टिनेंट्स हैं वो बने और हमारे आहिस्ता आहिस्ता हमारे हिमालय हिमालयाज भी बने। ठीक है, option number B is right answer. Green revolution of India किसके साथ जुड़ा हुआ है? ग्रीन रेवोल्यूशन किसके साथ हमारे जुड़ा हुआ है? ग्रीन रेवोल्यूशन हमेशा जुड़ा रहता है, आपके जो भी सीड्स रहते हैं उनके साथ जुड़ा रहता है। तो use of high yielding variety seeds, option number B. तो अब आपने एक क्वेश्चन आपसे पूछूँगा कि फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसे बोला जाता है? फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसे बोला जाता है? The largest internal organ in the human body, human body में सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन कौन सा होता है? इंटरनल ऑर्गन की बात हो रही है, ब्रेन, हार्ट, किडनी, लीवर। सबसे बड़ा ऑर्गन होता है आपका लीवर। क्या होता है? Liver. Rainbow is an example of what? Rainbow is an example of what? ठीक है, dispersion of light, interference of light, reflection of light, diffraction of light. Right answer is option number B, reflection, sorry dispersion of light. यहाँ पर लाइट डिस्पर्स होती है, वो उसकी एग्जाम्पल होती है रेनबो। अब है आपके सामने कंप्यूटर अवेयरनेस का क्वेश्चन, दस मार्क्स का कंप्यूटर का क्वेश्चन भी है। ठीक है, तो आपको बोलना है डिफरेंस बोलना है कंपाइलर और इंटरप्रेटर के बीच में। ठीक है, देखिए गाइस अभी तक हमने पचास क्वेश्चन कर दिए हैं। ठीक है, अब आप अलग-अलग सेक्शन में यही होप कर रहा हूँ कि आपने अलग-अलग जीके की अलग सेक्शन बनाई होगी, कंप्यूटर की अलग सेक्शन बनाई होगी। तब कंप्यूटर जो सेक्शन जो बनाई है उस पर क्वेश्चन नंबर जो नंबरिंग जो आपने लगाई हुई है उस पर आप अपने वर्कआउट करना है, उस पर आपने टिक मार्क करना है। ठीक है, इस क्वेश्चन का गाइस जो आंसर है ये हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है। कंपाइलर जो है वो हाई लेवल कोड को मशीन कोड में ट्रांसलेट करता है, ठीक है, एक ही साथ, और जब इंटरप्रेटर जो है उसको लाइन बाय लाइन करता है। ठीक है, right answer is option number A. Question number two, which of the following is not a factor that affect the access time of a hard disk drive?
इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, CPU clock speed. In the OSI model, OSI model में which layer is responsible for routing data packet? तो कौन सी लेयर जो होती है वो रूटिंग डेटा पैकेट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है? अगर हम ओएसआई मॉडल की बात करें, वो लेयर होती है आपकी नेटवर्क लेयर। कौन सी लेयर होती है? Network layer. Purpose of paging technique in operating system. Operating system में पेजिंग टेक्निक का क्या पर्पस होता है? ये हमारी वर्चुअल जो मेमोरी है उसको इंक्रीज करता है। ठीक है गाइस, आप बोल रहे सर आप तो बड़े फास्ट तरीके से पढ़ा रहे हो, क्या कर रहे हो, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बस मैं आपको खाली क्वेश्चन आपके सामने ला रहा हूँ और क्वेश्चन का आंसर कर रहा हूँ। आपने बोलना है कि वेब ब्राउज़र कौन सा नहीं है। देखिए डक डक गो ये वेब ब्राउज़र है, फायरफॉक्स वेब ब्राउज़र है, क्रोम जो है वेब ब्राउज़र है, तो chat GPT is not a web browser. ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर इसके आप चैट कर सकते हैं, कोई भी चीज़ पूछोगे उस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर ये कर देता है, कोई भी चीज़ पूछोगे तो उसका आंसर ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वही जो लेकिन उसमें स्पीड होगा। What does CC stand for in email? Email में सीसी का मतलब क्या होता है? Carbon copy, creative common, computer corporation या कम्युनिकेशन सेंटर। इस क्वेश्चन का आंसर है कार्बन कॉपी। ठीक है, कार्बन कॉपी यानी कि अगर आप किसी को मेल भेज रहे हो, सेम मेल मुझे भी आ जाएगी। अगर आप कार्बन कॉपी में जिसको भी रखते हो तो सेम मेल जो अगर आपने जिसको जो मतलब कि जो रिसीवर है उसको भी वही मेल जाएगी और कार्बन कॉपी में अपने पास भी रख सकता हूँ ताकि मेरे पास भी इस मेल का प्रूफ हो। ठीक है, purpose of web browser, sorry web server, web server का क्या पर्पस यहाँ पर रहता है आपको बताना है। ठीक है, वेब सर्वर का पर्पस ये रहता है, ऑप्शंस दिए हैं, पढ़िए जल्दी से, इन क्वेश्चन का आंसर कीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर है आपके पास to store data for website, website के लिए डेटा को स्टोर करने का काम करता है। In a network in a computer network difference between hub and a switch, switch के बीच में और हब के बीच में क्या यहाँ पर डिफरेंस रहता है। ठीक है, एक बार थोड़ा सा इसको ये कर लेता हूँ, देख लीजिए ऑप्शन को पढ़ लीजिए, क्या डिफरेंस रहता है वो आपको बताना है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, hub broadcast data to all post while a switch forward data only to the intended port. ठीक है, next question, purpose of cache memory in a computer system. Computer system में कैशे मेमोरी का क्या पर्पस रहता है? कंप्यूटर सिस्टम में कैशे मेमोरी का क्या पर्पस रहता है? जो कैशे मेमोरी होती है ये to store frequently access data, जो यहाँ पर फ्रीक्वेंटली एक्सेस डेटा है उसको क्या करता है, स्टोर करता है, and instruction for faster retrieval. ठीक है, option number A is your right answer. Sixtieth question, अगर हम कंप्यूटर सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में बात करते हैं, what is a brute force attack? Brute force attack क्या होता है?
An attempt to gain unauthorized access by trying all possible combination, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन रहे हैं वो करके एक अनऑथराइज्ड एक्सेस को गेन करना, उसे हम बोलते हैं ब्रूट फोर्स अटैक। तो वंस अगेन जो बच्चे यहाँ पर अभी तक अभी आए हैं उनको बता दूं कि हमारी Mock Test Series है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो सिर्फ आपको 149 में मिलेगी। गाइज ये 149 क्या है पता है क्या है? ये उन टीचर्स की फीस है जिन्होंने यहाँ पर आपके लिए टेस्ट बनाए हैं, ठीक है। बस अगर आप बाकी जो Mock Test Series यहाँ पर देख रहे होंगे, जो Mock Test Series बेच रहे हैं, जैसे कि एग्जाम क्रैकर वाले बेच रहे हैं, उसके बाद यहाँ पर विंग्स एक उड़ान वाले बेच रहे हैं, ट्रिपल एस वाले बेच रहे हैं, तो उनकी Mock Test Series देखना 500 से नीचे किसी की आपको नहीं मिलेगी। बहुत महंगी भी ज़्यादा है और वहाँ पर कंटेंट भी आपको बिल्कुल थोड़ा सा मिल रहा है। 160 questions guys, it matters, ठीक है। तो चलिए अब हम आते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर, जहां के 60 मार्क आपको लेने हैं। 61, कौन सा थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव बताता है कि society as a system of inter related parts working together? Right answer is option number D, ठीक है। थोड़ा फास्ट चलने की कोशिश करूंगा मैं। Next question, concept of surplus value, ठीक है, ये कौन से सोशियोलॉजिकल थिंकर के साथ जुड़ा हुआ है? ठीक है, सरप्लस वैल्यू जब भी इसकी बात आती है तब हमारे पास आ जाते हैं कार्ल मार्क्स, ठीक है। Option number D is your right answer. Question number 63, which sociologist coined the term the Protestant ethic and the spirit of capitalism? कौन से सोशियोलॉजिस्ट ने यहां पर इस टर्म को कॉइन किया है, उसका नाम बताना है। उसका नाम है Max Weber, option number C. Question number 64, the idea of reference group was developed by which school of thought? जो रेफरेंस ग्रुप का आइडिया है इसको कौन से स्कूल ऑफ थॉट ने, कौन से स्कूल ने इसको यहाँ पर डेवलप किया है? ये वाला स्कूल नहीं समझना, मतलब एक थॉट होता है, एक जो थॉट लिखने वाले होते हैं, अलग-अलग थॉट्स होते हैं, ठीक है। तो कौन सा स्कूल इसको हम बोलते हैं? This is symbolic interactionism. Option number B is your right answer. The looking glass self concept, ये कौन से सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव के साथ जुड़ा हुआ है? लुकिंग ग्लास सेल्फ कंसेप्ट। तो guys this is again associated with symbolic interactionism. Option number B is right answer है, ठीक। Next question, As per the Marxian perspective, which of these would be considered as a part of superstructure? अगर हम मार्क्सियन पर्सपेक्टिव की बात करें तो इनमें से सुपर स्ट्रक्चर किसको कंसीडर करा जाएगा? Economic base, class struggle, religion या मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, किसको यहाँ पर देखा जाएगा? तो यहाँ पर देखा जाएगा सुपर स्ट्रक्चर, यहाँ पर रिलीजन को कंसीडर किया जाता है as per Marxian perspective. So guys, अभी तक मैंने आपको नहीं बोला है, अगर मेरी एफर्ट थोड़ी सी भी आपको अच्छी लग रही होगी, पसंद लग रही होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि how was the session, session कैसा रहता है, आपको क्वेश्चंस कैसे मिलते हैं। देखिए कल की आपकी क्वेरीज थी कि मैंने, मुझे पता है कि दो क्वेश्चंस की क्वेरी है वो हम सॉल्व कर देंगे, जैसे कि मैथ वाला पोर्शन, रीजनिंग वाला पोर्शन आपको कवर करवा देंगे सर, ठीक है। अब आपका एक और रहता है कि हमारे क्वेश्चन ईजी थे, तो आज के क्वेश्चन आप देखोगे थोड़ा सा आप बोलोगे कि नहीं, this is up to the level, up to the mark, ठीक है। Sixty seventh question, social integration and value consensus are the key concern of which theoretical perspective? Symbolic interactionism, structural functionalism, conflict theory या फेमिनिस्ट थ्योरी। इस क्वेश्चन का आंसर है structural functionalism, option number B जो right answer. Concept of power elite, इसको कौन से सोशियोलॉजिस्ट ने डेवलप किया? C Wright Mills, Ralph Dahrendorf, Erving Goffman या टैलकॉट पार्सन। इस, इस कंसेप्ट को यहाँ पर डेवलप करने का काम किया है C Wright Mills, option number A. Next question, कौन सा थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव है जो स्टडी करता है कि इंडी, how individual construct meaning in social situation? इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, symbolic interactionism. Next question है एज पर फंक्शनलिज्म, अगर फंक्शनलिज्म की बात करें, education serves the manifest function of what? Social mobility, promoting social change, knowledge transmission या हिडन क्यूरिकुलम। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है it is knowledge transmission, option number C. Researchers found that boys tend to play more with transportation ties like cars and trucks. Which theory would best explain this observation? This is option number B, social learning theory. Next question, according to Erikson, Erikson के according, the crisis of intimacy versus isolation occur during which stage? Intimacy versus isolation कौन सी स्टेज में होता है? Young adulthood, middle adulthood, old age या एडोलसेंस? इसका जो आंसर है this is young adulthood, option number A.
Which parenting style has high demandingness and low responsiveness? Authoritative, permissive, uninvolved या authoritarian? Right answer is option number D. The concept of a developing child was introduced by which theorist? Sigmund Freud, Jean Piaget, Erik Erikson, John B. Watson. Right answer is option number C. In Kohlberg's theory, moral reasoning based on upholding laws and rules is characteristic of which stage? Pre-conventional, conventional, post-conventional या situational? इस क्वेश्चन का आंसर है option number B, conventional. Which parenting style is characterized by setting firm boundaries while being nurturing and responsive? जो नर्चरिंग भी हैं और रिस्पॉन्सिव भी हैं। The right answer for this question is authoritative. ठीक है, तो पता है आपको कि चार पेरेंटिंग स्टाइल्स होते हैं। एक होता है हमारे पास अथॉरिटेरियन, दूसरा होता है हमारे पास अथॉरिटेटिव, तीसरा होता है हमारे पास परमिसिव और चौथा होता है हमारे पास निगलेक्टफुल। ठीक है, चलिए, as per Albert Bandura's work, जो अल्बर्ट बंडूरा का वर्क है which is not one of the core mode of learning, इनमें से कौन सा कोर मोड ऑफ लर्निंग नहीं है? अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन या reinforcement. Right answer is option number A, that is attention. Bronfenbrenner's ecological systems theory include which of the following system? उसमें कौन से सिस्टम यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं? माइक्रो सिस्टम, मीजो सिस्टम, मैक्रो सिस्टम, ये आप देखिए। ठीक है, तो इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। Option number A is your right answer. Which theory stages that gender identity develops through identification with the same sex parent? Which theory is this? This is your psychoanalytic theory. In Carol Gilligan's theory, the ethics of care is considered characteristics of what? Right answer is female moral development. Option number B.
Now next question, UDHR का कौन सा आर्टिकल है जो अफर्म करता है right to seek asylum from persecution? तो मैंने ट्रिक भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की है, सर्च कर लेना trick of UDHR by Jupiter classes, ठीक है, तो मिल जाएगी आपको। आर्टिकल 13, 14, 15, 16, इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास आर्टिकल नंबर 14, ठीक है। Next question, as per the UDHR, which of these is a universal human right? UDHR के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो इनमें से कौन सा यूनिवर्सल ह्यूमन राइट है वह आपको बताना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर है आपका option number B, right to freedom of movement and residence. Next question, which international treaty prohibits torture and other cruel, inhumane or degrading treatment? कौन सी इंटरनेशनल ट्रीटी है जो इस चीज को प्रोहिबिट करती है टॉर्चर को और बाकी जो क्रूअल, इनह्यूमन और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट होते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर है आपका option number A, ICCPR। Now what is ICCPR? याद रखिएगा, this is International Covenant on Civil and Political Rights, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The concept of substantive equality highlight the need for, जो सब्सटेंटिव इक्वालिटी का कंसेप्ट है वो किस चीज के लिए यहाँ पर बोलते हैं, किस चीज के लिए नीड होनी चाहिए? ऑप्शंस पढ़िए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D, both B and C, यानी कि non discrimination and reasonable accommodation के लिए यहाँ पर जरूरत है और preferential treatment for disadvantage group, both B and C. Next question, which feminist theory critiques the male centred approach in sociological studies? Male centric centred approach sociological study में कौन सी फेमिनिस्ट थ्योरी है जिसको क्रिटिक करती है? ठीक है, this is your option number D, standpoint feminism, ठीक है, option number D. In India, in India महिला courts were established to deal with cases related to, related to what? India में महिला कोर्ट्स यहाँ पर बनाए गए हैं केसेस के साथ डील करने के लिए, वो केसेस किसके साथ जुड़े हुए हैं वो बताना है। Crime against women, family dispute, property right या बोथ ए एंड बी। इस क्वेश्चन का आंसर है बोथ ए एंड बी, यानी कि crime against women and family disputes, ठीक है। एसिड अटैक, एसिड अटैक को किस तरीके का आप यहाँ पर बोलोगे? डोमेस्टिक वायलेंस है, सेक्सुअल हैरेसमेंट है, जेंडर बेस्ड वायलेंस है या वर्क प्लेस डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है। एसिड अटैक जो है यहाँ पर आपका जेंडर बेस्ड वायलेंस में आता है। Option number C is your right answer.
As per Article 15 of Indian Constitution, discrimination based on which of these ground is prohibited? Right answer is option number C, race, religion, caste, sex, place of birth, किसी के ऊपर भी यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। The term glass ceiling refers to, glass ceiling किस चीज़ को यहाँ पर बताती है? ठीक है, ये बताती है under representation of women in leadership roles. This is your right answer for this question. 90th question, which is the nodal ministry for implementing the POCSO act? ठीक है, जो आपका यहाँ पर पॉस्को एक्ट है, ठीक है, एक चीज़ सर्च कर लेना कि पी ओ सी एस ओ, इसकी फुल फॉर्म लिख के मुझे बता देना, और ये एक्ट कब लाया गया था वो भी आपको बोलना है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस आपका women and child development. Okay, next question, Poverty can lead to malnutrition and lack of access to health care, which in turn affect dash in a cyclical process known as the poverty trap. Right answer for this question is option number A, life expectancy. Next question, the feminization of poverty refer to the phenomenon where? Where? Feminization of poverty refer to the phenomenon where? Where women face higher risk of poverty than men. Option number A is right answer. Question number 93. Arrange the following in the correct order of calculation of human development index. यानी कि जब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को कैलकुलेट किया जाता है तो करेक्ट आर्डर में यहाँ पर आपने इनको कैलकुलेट करना है, उनको करेक्ट आर्डर में यहाँ पर लगाना है। Life expectancy index, education index, H D I index या जी एन आई इंडेक्स। यही आता है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडेक्स, फिर एजुकेशन इंडेक्स, फिर H D I index and G N I index. ठीक है, question number 94, which of these is not one of the three dimension used to measure poverty as per the global multidimensional poverty? अगर as per global multidimensional poverty की बात करें तो कौन से जो डायमेंशंस है उनको यहाँ पर मेजर नहीं किया जाता है? हेल्थ, लिविंग स्टैंडर्ड, एजुकेशन या इनकम। तो इनकम को यहाँ पर मेजरमेंट में नहीं लाया जाता है। जब भी पॉवर्टी को मेजर किया जाता है as per the global multi dimensional poverty index की यहाँ पर बात हो रही है। As per the Kuznets curve hypothesis, economic inequality is, economic inequality, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर है। पहले इकोनॉमिक इनइक्वलिटी है first increase then decreases as per capita income rises, option number A. What does the term environmental refugee refer to? Environmental refugee की टर्म जो है वो किससे रेफर करती है? एनवायरमेंटल रेफ्यूजी क्या होते हैं?
Option number A. People displaced due to climatic change and natural disaster, उन्हें हम बोलते हैं environmental refugee. The adoption scheme is aimed at, जो अडॉप्शन स्कीम है उसका एम क्या रहता है? Adoption scheme is aimed at providing institutional care for children in need of care and protection. Option number A is your right answer. The process of ensuring food is safe for consumption is known as is known as food analysis. Option number C. Which of the following schemes aims to provide early childhood care and education? This is your option number B, ICDS. 100th question. Which of the following is not a component of chemical analysis of food? कौन सा जो है केमिकल एनालिसिस ऑफ फूड का कंपोनेंट यहाँ पर नहीं है? Right answer for this question is option number D, evaluating the psycho, uh, physiological effects on food. Option number D. Which of the following is not a component of food science and processing? Food science and processing का कौन सा कंपोनेंट यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है? Food preservation, food packing, food safety, ये सारे आपको कंपोनेंट देखने को मिलेंगे। Psycholo-, psychological effects of food, this is not a component of food science and processing. Question number 102. Process of determining the chemical composition of food is known as. Food is known as. Chemical composition of food is known as food analysis. Option number B. Which of the following schemes aim to promote breastfeeding and provide cash incentive to pregnant and lactating mothers? उसे हम क्या बोलते हैं, कौन सी स्कीम है वो? This is your option number B, Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY. Poshan Tracker is a tool developed for. Poshan Tracker is a tool is developed for what? Is developed for monitoring the implementation of Poshan Abhiyan. पोषण अभियान की इम्प्लीमेंटेशन को मॉनिटर करने को पोषण, ये पोषण ट्रैकर टूल यहाँ पर डेवलप किया गया था। Which of the following is not a component of physiology and promoting health? Option number D is your right answer. देखिए, मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप वीडियो को पॉज कर रहे हो और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हो और अपनी डायरी पे नोट जरूर कर रहे हो जब आपने पेज हाथ में पकड़ा हुआ है। Supplementary nutrition programme is a component of which scheme?
Component of which scheme? This is a component of ICDS. ICDS. Question number 107. Which of the following schemes aims to provide institutional care for children in need of care and protection? उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं एडॉप्शन केयर। उसे हम क्या बोलते हैं? Adoption care. So guys once again आपको मैं बता दूं कि हमारी Mock Test Series है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं ओनली 149 में, ठीक है। जहां पर आपको 160 प्लस मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे। ह-, हर एक टॉपिक वहां पर आपका कवर किया हुआ है मैंने, ठीक है। तो 5 फुल मॉक टेस्ट भी हैं जिसमें से अभी तीन, अभी तक 3 अपलोडेड हैं, चौथा आज या कल के डेट में अपलोड हो जाएगा, ठीक है। 5 सेक्शनल टेस्ट है जिसमें से आपको 2 अपलोडेड हैं, तीसरा चौथा कल अपलोड हो जाएगा। पालना स्कीम का एम क्या है? एम ऑफ पालना स्कीम, ठीक है। पालना स्कीम का एम क्या है आपको बताना है। इसका एम है एनकरेज अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन। इसका राइट आंसर, सॉरी, इसका राइट आंसर है आंगनवाड़ी सेंटर को क्रैशे में कन्वर्ट करना और जो भी क्रैशे केयर फैसिलिटीज़ हैं वो बच्चों के लिए यहाँ पर देखना, ठीक है। 109, Which of the following is not a component of food, nutrition, health and fitness? Right answer is option number D, food processing techniques. Janani Suraksha Yojana is schemed aimed at. Janani Suraksha, Suraksha Yojana is a scheme aimed at promoting safe motherhood through cash incentive. Option number D is your right answer. Which of the following scheme is aimed at providing health and nutrition services to adolescent girls? Right answer is scheme for adolescent girl. The Poshan Vatikas are, Poshan Vatikas are, these are Nutri Gardens established under the Poshan Abhiyan. Option number A is your right answer. Which of the following is not a component of promoting personal hygiene? Promoting personal hygiene. Component कौन सा नहीं है? This is your option number C, regular exercise. Next question है आपका, National Health Mission is a program aimed at. National Health Mission is a program aimed at improving the overall health system in India. Option number B is your right answer. Next question, which of the following schemes aim to provide financial assistance for the marriage of girls for economical weaker section? This is your state marriage assistance scheme, option number B. Process of determining the nutritional value of food is known as.
Option number A, food analysis. Next question, which of the following is not a component of growth and development? Growth and development का कौन सा कंपोनेंट यहां पर नहीं है? Option number D, food processing technique. अब यहां पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात हो रही है। Anganwadi services are a part of which scheme? Anganwadi services are a part of which scheme? These are again the part of ICDS. ठीक है, next question, which of the following scheme aims to provide healthcare services to the elderly and disabled? This is your old age and disability scheme. Option number B, right answer. Last question. The process of ensuring food is safe for consumption is known as? Again, food analysis. Option number C. So guys, this was, um, अब क्या बताऊं. Thanks for watching. अब अपना आप स्कोर कमेंट करके बताएं स्कोर कैसा था। अब मैं एक चीज़ यहाँ पर बता दूं, ठीक है, ये जो टेस्ट था ना, ठीक है, Sociology वाला जो पार्ट था किसी से बनवाया था, ठीक है, कि खुद इतना टाइम होता नहीं है तो उसने ये क्या फालतू के क्वेश्चन यहाँ पर डाल दिए, मैंने भी चेक नहीं किए थे, ठीक है, लेकिन नो इशू। कल का जो टेस्ट आपका यहाँ पर होगा, Full Mock Test जो होगा कल वाली वीडियो में, वो मैं खुद यहाँ पर आपके लिए प्रिपेयर करूँगा, तो you will see the difference, ठीक है। तो आपने अपना स्कोर यहाँ पर कमेंट करना है, कितना आपका स्कोर यहाँ पर रहा, ठीक है। तो और गाइज आप हमारी जो Mock Test Series है वो मैंने खुद यहाँ पर तैयार की हुई है, तो आप उस सीरीज़ को यहाँ पर परचेज कर सकते हो, जो मैंने आपको बोला ओनली 149 में, ठीक है। तो ख़त्म करते हैं इसका वीडियो गाइज, कैसी लगी, अगर कुछ आपकी सजेशन होंगी, कुछ क्वेरीज होंगी, वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Have a good day.